Hello everyone, myself Nisha, welcome to all of you on this online platform of Womenia. आज के क्लास में आपको कोई आ, ऐसे क्वेश्चंस नहीं होंगे। आपका आज की जो क्लास है वो आपका बेसिकली कॉन्सेप्ट वाली क्लास है, जिसके अंदर कि हम लोग एक प्यारा सा कॉन्सेप्ट सीखेंगे। और प्यारा सा कॉन्सेप्ट कौन सा है आपको मेरे पीछे दिख ही पा रहा होगा, है ना। आपका जो वो प्यारा सा कॉन्सेप्ट है उसका रहेगा fractional values. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपका एक percentage नाम का टॉपिक होता है जिसको कि हिंदी में प्रतिशत बोला जाता है, और जो आपका percentage टॉपिक है उसकी जान है, उसका बेस है, आ, कुछ भी बोल सकते हैं, उसका सब कुछ है fractional values. अब बहुत सारे बच्चों को बहुत सारी दिक्कतें आती हैं क्योंकि ना कई बार ऐसे होता है कि आपको बिना fractional values याद करे ही क्वेश्चंस बनने लग जाते हैं, तो और भी ज़्यादा मन में डर बैठ जाता है कि मैम इनको याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपका उसी डर को भगाने के लिए ये आज की क्लास आपका ये fifteen to twenty minute show जो रहेगा, आपकी पंद्रह से बीस मिनट की एक छोटी सी क्लास रहेगी, जिसके अंदर कि हम लोग fractional values को फोड़ना सीखेंगे कि बड़े से बड़े फ्रैक्शन को हम लोग कैसे आपके आ, छोटे से फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, आपको तीन से चार चीजें ही पूरी क्लास में मैं आपको बताऊंगी, एक एक बात को ध्यान से सुनना है। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपके fractional values को। आप जैसे ही percentage खोलेंगे तो आपके पास में percentage का पहला बेस यही बनता है। पहली चीज आपके पास में यही आएगी कि कन्वर्जन ऑफ क्या है, conversion of percent to fraction, यानी कि हमें जब भी percentage से फ्रैक्शन में जाना हो, प्रतिशत से भिन्न में जाना हो, तो आप क्या करेंगे, आपके पास में एक सिंपल सा मेथड है। कैसे, जैसे कोई मुझसे पूछ ले कि दस परसेंट को फ्रैक्शन में क्या लिखेंगे, दस रहेगा एज it is, percent हटेगा तो नीचे आएगा सौ। आपके पास जरूरी नहीं है दस के केस में ही हो, दुनिया की कोई भी वैल्यू हो, प्रतिशत हटा तो नीचे सौ आएगा। ठीक है, परसेंट का सिंबल हटाएंगे नीचे सौ आएगा, ये आपका रूल है। करना क्या है क्वेश्चन के अंदर, अब यहां से काटेंगे जीरो से जीरो, तो इसका मतलब हो गया एक बटे दस। मैं दस परसेंट को फ्रैक्शन के अंदर एक बटे दस बोल सकती हूँ, है ना। क्या बोल सकते हैं, एक बटे दस। ऐसे ही एक दो और एग्जाम्पल्स आपके लिए हैं। बीस परसेंट का मतलब मैम बीस परसेंट हटेगा नीचे सौ, इसको काटेंगे जीरो से जीरो, दो एकम दो से जाएगा पांच पे, बीस परसेंट का मान ही एक बटे पांच होगा फ्रैक्शन के अंदर। इसी तरीके से एक से दो एग्जाम्पल्स और हैं। पचास परसेंट को लिख सकते हैं मैम पचास परसेंट हटेगा नीचे सौ, इसको लिखेंगे एक बटे दो। क्लियर हुआ? ऐसे ही आपके पास में एक और नई वैल्यू आई है, लेकिन ये वाली वैल्यू थोड़ी सी अलग है, मैं आपको इस साइड समझा देती हूँ, है ना। ये वाली वैल्यू है आपके पास में साढ़े बारह परसेंट। इसको क्या लिखेंगे, इसको आप बहुत आराम से क्वेश्चन को बनाएंगे। साढ़े बारह परसेंट ना आपका यहाँ लिख लेते हैं मैम साढ़े बारह परसेंट है। अब क्या करें, अभी तक तो आपने बड़े ही आराम से क्वेश्चन सॉल्व करा दिए, अब कैसे करेंगे, अभी भी आपके पास में मेथड तो सेम ही रहेगा ना, मेथड थोड़ी ना बदल जाएगा अगर आपके पास में वैल्यूज फ्रैक्शन में आ गई तो, है ना।
ये इसको बोला जाता है मिक्स्ड फ्रैक्शन, आपका मिश्रित भिन्न है। तो सबसे पहले तो मैं आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन खोलना सिखाऊंगी। जैसे मैं लिख दूं आ, तीन सही एक बटे चार, तो कैसे करते हैं, इन दोनों की गुना और उसमें ये प्लस करते हैं, तो चार तीन बारह, बारह में एक प्लस करूंगी यानी कि तेरह बटे चार, ठीक है। आप मिक्स्ड फ्रैक्शन को इस तरीके से खोलेंगे तो सेम चीज़ हम लोग यहाँ करेंगे। साढ़े बारह को मैं क्या लिख सकती हूँ, बारह दूनी चौबीस और एक जोड़ेंगे यानी कि पच्चीस, बटे में कितना है दो, और उसके बाद क्या है प्रतिशत है। समझ आई चीज़ें? अभी क्वेश्चन आपका वही है, मैंने इसको चेंज नहीं किया है, है ना। अभी भी आपका परसेंट में ही है, ये भी परसेंट में था, परसेंट से परसेंट में ही है, सिर्फ हमने मिक्स्ड फ्रैक्शन को आपका सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया है, ठीक है। अब क्या करें, अब जो फॉर्मूला बताया है वही आप अप्लाई करेंगे। परसेंट हटेगा तो नीचे सौ आएगा, यानी कि मैम पच्चीस तो था, बटे में दो था, परसेंट हटेगा तो उसके नाम का हम लोग हंड्रेड लगाएंगे, ये बनेगा दो सौ, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस से जाएगा आठ पे, यानी कि हम लोग साढ़े बारह या फिर बारह सही एक बटे दो को लिख सकते हैं एक बटे आठ। समझ आया? इसी तरीके से आपका एक एग्जाम्पल और मैं बता देती हूँ। जैसे क्वेश्चन में आएगा सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत को क्या लिख सकते हैं, आपको पता है मिक्स्ड फ्रैक्शन को सबसे पहले खोलना है, कैसे खोलेंगे, इन दोनों की गुना करानी है, आपका सोलह तिया अड़तालीस और उसमें आपको दो जोड़ना है, कितना बनेगा पचास बटे कितना है तीन, और अभी भी ये आपका प्रतिशत है। अब क्या करेंगे, आपका पचास रहेगा एज it is, बटे में क्या है तीन, और परसेंट हटेगा तो आपके पास में आएंगे जीरो, इसको काटेंगे जीरो से जीरो, पाँच से एक पे ये जाएगा छः पे, यानी कि हम लोग डायरेक्टली बोल सकते हैं सोलह सही दो बटे तीन को एक बटे छः प्रतिशत लिखा जाता है, ठीक है। ये आपकी कुछ fractional values हैं। इसी के साथ अगर मैं थोड़ा सा और आगे आपकी क्लास में चलूँ तो आपके पास में कुछ और वैल्यूज आएंगी। ऐसे तो मैम इतनी सारी वैल्यूज हैं, हम क्या क्या करें, हम किस किस वैल्यू को याद रखें, फिर सॉल्यूशन क्या है। सॉल्यूशन आपका सिंपल सा है, क्या आपको कुछ वैल्यूज को याद करना है, है ना। कुछ वैल्यूज का मतलब हो गया आपको एक से लेकर के बीस तक की वैल्यूज को बस याद करना है, ज़्यादा नहीं। आप बस बीस तक का भी कर लेंगे ना तो भी आपके लिए बहुत सफिशिएंट है। बीस तक की कैसे वैल्यूज को याद करना है एक बारी मेरे साथ साथ बोलेंगे, ताकि आपको मोर देन फिफ्टी परसेंट चीज़ें यहीं पर क्लियर होंगी। जैसे एक बटे एक आपका सौ परसेंट रहेगा, है ना। आपका क्या आएगा, एक बटे दो को पचास परसेंट, एक बटे तीन को तैंतीस पॉइंट तीन तीन या तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट। इसके अलावा एक बटे चार पच्चीस परसेंट, एक बटे पाँच बीस परसेंट, एक बटे छः सोलह सही दो बटे तीन या फिर सोलह पॉइंट छः छः प्रतिशत, एक बटे सात को लिखेंगे चौदह पॉइंट दो आठ या फिर चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत।
इसी तरीके से एक बटे आठ को साढ़े बारह, एक बटे नौ को लिखेंगे ग्यारह सही ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत और आपका ग्यारह पॉइंट ग्यारह ग्यारह एक एक ऑब्वियसली आपका एक बटे दस को लिखेंगे दस परसेंट, एक बटे ग्यारह को लिखेंगे नौ सही एक बटे ग्यारह, ठीक है। इसके अलावा आएगा आपका एक बटे बारह को आठ पॉइंट तीन तीन, एक बटे तेरह को सेवन पॉइंट सिक्स नाइन। ये पॉइंट से ज़्यादा आपको कहाँ याद करनी है, पॉइंट से ज़्यादा आप इसको फ्रैक्शन में याद करेंगे, आपकी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था आपकी क्लास है सिर्फ कंफ्यूजन दूर करने के लिए, क्योंकि बच्चा ना थोड़ा सा कंफ्यूज होकर के चल रहा है, तो बस कंफ्यूजन दूर करने के लिए है। पॉइंट की जगह अगर आप fractional values को याद करेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा, है ना। आप fractional values को ज़्यादा प्रेफरेंस दे करके याद करेंगे, क्योंकि सीधा बोल दूंगी दोनों कर लो फायदा नहीं है, आप कोई भी नहीं करोगे, मुझे पता है। तो चीज़ों को जैसे बता रही हूँ वैसे करना है। इसी तरह से लास्ट आएगा आपके पास में एक बटे बीस, आपका रहेगा बीस परसेंट। समझ आई चीज़ें? बस आपको ये वाली टेबल जो है बीस परसेंट तक की ही याद करनी है। किसी को स्क्रीनशॉट लेना हो तो एक बार फटाफट से स्क्रीनशॉट लेंगे और इसी के साथ आगे चलते हैं, है ना। आपका क्या सीख रहे थे हम लोग, परसेंट से फ्रैक्शन में कैसे जाना है। हमने उसके अंदर सबसे पहले कुछ सिंपल वैल्यूज, फिर हमने कुछ मिक्स्ड फ्रैक्शन की हेल्प से सीखा है और अब हमारे पास में इसी तरीके से कुछ और वैल्यूज आने लग गई। मैंने बोला है कि एक बटे बीस तक की ही वैल्यूज को याद करना है। तो अब क्वेश्चन दिमाग में आया होगा कि मैम बाकी की वैल्यूज का क्या करना है, बाकी की वैल्यूज का क्या करना है, मैं आई हूँ ना बताने, तो <laughs> बाकी की वैल्यूज को कैसे करेंगे ध्यान से सीखना थोड़ा सा, ठीक है। जैसे आपने याद किया होगा चौदह सही दो बटे सात को लिख सकते हैं एक बटे सात। ये कैसे आएगा एक बटे सात, अभी अभी मैं आपको यही सिखा करके आई हूँ कि परसेंट से फ्रैक्शन कैसे बनाना है, यही चीज़ें तो सीखी थी ना। जैसे आ, यहाँ से अगर मैं बनाना चाहूँ तो ये कितना बनेगा सौ, है ना, और बटे में कितना आएगा सात परसेंट। अब इसको फिर से खोलेंगे तो ये रहेगा सौ बटे में सात, परसेंट हटेगा तो नीचे दो जीरो आएंगी, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं एक बटे सात। इसीलिए मैंने आपका डायरेक्टली लिख दिया था कि इसको हम लोग क्या लिखेंगे एक बटे सात, है ना। तो मैं ये सारी चीज़ें इरेज करके इसको डायरेक्टली लिख दूं, आपका ये किसके बराबर है वन बाय सेवन के बराबर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगला फ्रैक्शन आएगा आपका अट्ठाईस सही सात बटे अट्ठाईस सही चार बटे सात। उससे अगला फ्रैक्शन है आपका बयालीस सही छः बटे सात। अब एक बात बताओ, क्या हम बेवकूफ़ों की तरह बैठ करके ऐसे करेंगे जैसे आपका ये है बयालीस सही छः बटे सात, क्या हम ऐसे करेंगे इन दोनों की गुना सात दूनी चौदह, सात चौक अट्ठाईस और एक उनतीस, इसमें हम छः जोड़ेंगे ये बनेगा तीन सौ और बटे में आएगा सात। क्या हम इस तरीके से करेंगे? और फिर इसमें मैम परसेंट है तो इसको फिर से लिखेंगे तीन सौ बटे सात, परसेंट हटेगा दो जीरो और आपका आंसर कितना आएगा तीन बटे सात। क्या हम इतनी कैलकुलेशंस करेंगे क्या पेपर के अंदर? बिल्कुल भी नहीं। तो वही आपका एक छोटा सा सोल्यूशन है जिसके अंदर की मोस्टली बच्चा बस कंफ्यूज हो रखा है और कंफ्यूज होने का टॉपिक नहीं है, क्योंकि percentage आपके अरिथमेटिक मैथ्स की जान है और percentage की जान आपके फ्रैक्शंस है, है ना। चलिए फिर मैंने आपको बताया क्या है, चौदह सही दो बटे सात आपका एक बटे सात के बराबर है। अब आप चीज़ों को थोड़ा सा रिलेट करने की कोशिश करेंगे, जैसे चौदह दूनी अट्ठाईस, है ना। जब भी फ्रैक्शनल वैल्यू का डबल करेंगे, जैसे तीन सही एक बटे चार, मुझे इसका डबल करना है, दो से गुना करनी है, तो कैसे गुना होगी? जिस भी संख्या से गुना करनी है उस संख्या की इससे भी गुना और इससे भी गुना। इसको मैं लिखूंगी तीन दूनी छः और दो की एक से करूंगी तो दो बटे में कितना आएगा चार। समझ आई चीज़ें? जैसे मैं एक और एग्जाम्पल लूँ, मैं आपको गुना करने के लिए बोलती हूँ कि आपको करना है एक सही पाँच, एक सही दो बटे सात, ठीक है। आपको इसको तीन से गुना करना है तो कैसे करेंगे आप? तीन से इसको भी गुना करेंगे, इसको भी। तीन एकम कितना होगा तीन, और तीन दूनी कितना होगा छः, और बटे में कितना आएगा सात आएगा। इस तरीके से आपको फ्रैक्शन में मल्टीप्लाई करनी है। I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। अब आ जाओ वापस से क्वेश्चन पर जहां हम लोग रुक रखे थे। अब मैम इसका दुगुना है अट्ठाईस सही चार बटे सात, कैसे करके देखो, चौदह सही दो बटे सात का दुगुना है ना, चौदह की भी दो से होगी, चौदह दूनी कितना हो गया अट्ठाईस, इसकी भी दो से करेंगे दो दूनी चार और बटे में कितना है सात, अट्ठाईस सही चार बटे सात मैम इसका दुगुना है तो आप इसका भी तो तो आप यहाँ से इसका भी तो दुगना करेंगे ना, अगर इसका दुगना दे रखा है तो आप इसका भी तो दुगना करेंगे, इसका दुगना करेंगे तो कितना हो गया दो बटे सात, यानी कि आपको अट्ठाईस सही चार बटे सात जहां पर भी दिख जाए आंख बंद करके वहां पे किसके बराबर लिखना है, दो बटे सात के बराबर लिखना है। समझ आ रही है चीजें? इसी तरीके से एक दो एग्जाम्पल्स और हैं आपके पास में। ये इसका तीन गुना है, चौदह तिया बयालीस और दो की तीन से करूंगी छः और बटे में सात, यानी कि इसका तीन गुना आपको दे रखा है तो आप यहाँ पर भी इसका तीन गुना करेंगे, आपके पास में कितना होगा तीन बटे सात, इसका आंसर कितना होगा तीन बटे सात। मैम यहाँ तक की वैल्यूज तो सही हैं, लेकिन ये तो मुझे कहीं भी इसका चार गुना नहीं दिख रहा है, लेकिन है तो इसका चार गुना ही कैसे पता करेंगे? देखो मैंने आपको सिखाया है चौदह सही दो बटे सात है ना, इसका चार गुना, इसका कितना है आपके पास में चौदह सही दो बटे सात का चार गुना है ना। मैंने सिखाया है आपको इधर भी गुना करनी है और इधर भी, चौदह की चार से कराऊंगी आपका बनेगा छप्पन, चार की दो से कराऊंगी आठ बटे सात है ना। अब आपको एक चीज़ का बहुत ध्यान रखना है, क्या आपके पास में जब भी ऐसे मिक्स्ड फ्रैक्शन हो और ये जो ऊपर वाली वैल्यू है ये नीचे वाली से अगर बड़ी है तो आप इसको फिर से डिवाइड करेंगे। जैसे जैसे मैं इसको लिख सकती हूँ, जैसे मैं इसको लिख सकती हूँ छप्पन, ठीक है, और प्लस का आठ बटे सात को मैं फिर से भाग करूंगी, सात एकम सात, एक बचेगा, यानी कि मैम आठ बटे सात को लिख सकते हैं एक सही एक बटे सात, और जो ये वाली वैल्यूज है इनको जोड़ेंगे, छप्पन और एक कितना हो गया सत्तावन सही एक बटे सात, यानी कि ये बेसिकली इसका चार गुना ही दे रखा है, है ना, ये इसका चार गुना ही दे रखा है। समझ आई चीजें? इसको स्प्लिट करके करना है, चौदह का चार गुना छप्पन, चार दूनी आठ बटे में कितना है सात, जब भी आपके पास में इस वैल्यू में ऊपर वाली वैल्यू नीचे वाली से बड़ी है तो फिर से भाग देंगे, जब तक भाग देना है जब तक कि छोटी वैल्यू ना आ जाए, यानी कि सात से छोटा ना आ जाए। यहाँ मैं फिर से भाग दूंगी, आपके पास कितना बनेगा, सत्तावन सही एक बटे चार। समझ आई चीजें? यानी कि मैम इस केस में क्या दिया गया है, इसको इरेज कर दूं। इस वाले केस में आपको क्या दिया गया था यहाँ से कि इसका चार गुना है, ये क्या है, इसका चार गुना है, तो आप यहाँ से इसका भी चार गुना करेंगे, ये कितना आएगा आपके पास में चार बटे सात, है ना। ये आपके पास में किसके बराबर आएगा, फोर बाई सेवन। समझ आया? यही आपको fractional values है जो कि पेपर के अंदर डायरेक्ट लगानी है। वहां आपको सत्तावन सही एक बटे सात दिया मिलेगा, तो आपके क्लिक होगा कि मैम ये तो चौदह सही दो बटे सात से रिलेटेड है। फिर आप कैलकुलेट करेंगे उसका कितना गुना है, आपको समझ आएगा ये तो मैम चार बटे सात की वैल्यू दे रखी है, वहां पर फिर आपको चीजें डायरेक्टली करनी है, ठीक है। इसी तरीके से आपके कुछ और एग्जाम्पल्स हैं, एक बार फटाफट से देखेंगे। जैसे हमें पता है तैंतीस सही एक बटे तीन को आ, एक बटे तीन के बराबर लिखा जाता है, परसेंट से जब फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। किसी बच्चे को याद है तो बहुत अच्छी बात है, किसी को नहीं याद तो आपको एक बटे बीस तक की वो टेबल तो याद करनी ही पड़ेगी, है ना, वो बस मजबूरी है। उसके बाद एक बटे इक्कीस भी याद नहीं करने दूंगी, वो जिम्मेदारी मेरी है, लेकिन बस बीस तक की याद करनी है। और उसके बाद क्या करें मैम, इसका दुगना है, है ना, इसका दुगना है, करके देख लो, तैंतीस सही एक बटे तीन का दुगना करना है, है ना, ये जाएगा छियासठ और ये जाएगा दो बटे तीन, छियासठ सही दो बटे तीन, बात तो सही है, इसका दुगना दे रखा है तो आप इसका भी दुगना करेंगे, यहाँ से आपके पास में कितना आएगा दो बटे तीन। यहाँ पर चेक करेंगे मैम ग्यारह सही एक बटे नौ, आपको एक बटे नौ की वैल्यू दी गई है और ये इसका दुगना है, है ना, ये इसका दुगना है, ग्यारह दूनी बाईस और दो एकम दो बटे नौ, तो ये वाली वैल्यू किसकी हो गई दो बटे नौ की। मैम हम यहाँ पर भी तो इसका दुगना कर देंगे। बस इसी तरीके से आपको कॉन्सेप्ट दिए होंगे आपके एग्जाम के अंदर, जैसे वहां डायरेक्टली दे देगा कि बाईस सही दो बटे नौ परसेंट है, कि ए बी से बाईस सही दो बटे नौ परसेंट अधिक है, तो आप वहां पर फ्रैक्शन को खोलने में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, फ्रैक्शन आपको डायरेक्टली याद है, आप सीधा बताएंगे मैम बाईस सही दो बटे नौ परसेंट मतलब दो बटे नौ, नौ पर दो अधिक है, आप इस तरीके से क्वेश्चन को फिर डायरेक्टली उड़ाएंगे, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल्स हैं, मैं एक बार ये और बता देती हूँ। आपका बहुत इंपॉर्टेंट आता है ये, है ना, एग्जामिनर के दिल के बहुत पास है, सैंतीस सही एक बटे दो परसेंट। करना कैसे है आपका, वही साढ़े बारह परसेंट होता है एक बटे आठ, ठीक है। इसका क्या कर रखा है दुगना, बारह दूनी चौबीस और आधे का दुगना एक, चौबीस और एक कितना हो गया पच्चीस। चाहे आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं। आपका डायरेक्टली अगर मैं बताऊं तो कैसे आएगा, साढ़े बारह का दुगना किया है, ठीक है। आप बारह की दो से करेंगे चौबीस, है ना, इस दो की इस एक से करेंगे दो, और बटे में भी कितना है दो, कट करके कितना आएगा एक, चौबीस और एक कितना हो गया पच्चीस। आप ऐसे भी सीख सकते हैं चीज़ों को, और डायरेक्टली तो मैंने आपको बता ही दिया, यानी कि मैम इसका दुगना है, इसका डबल है, तो आप क्या कर देंगे यहाँ से इसका दो बटे आठ, चाहे आप इसको एक बटे चार भी बोल सकते हैं, एक बटे चार ही तो पच्चीस परसेंट के बराबर होता है। पीछे जाकर के वीडियो में टेबल में चेक करना कि आपका एक बटे चार पच्चीस परसेंट के बराबर है, ठीक है। इसी सीरीज में थोड़ा सा और आगे चलते हैं, आपके एग्जामिनर की जो फेवरेट है साढ़े सैंतीस, इसका तीन गुना है। कैसे करके देखो, आपको साढ़े बारह का तीन गुना करना है, है ना, बारह तिया छत्तीस और ये जाएगा मैम तीन बटे दो, ऊपर वाली वैल्यू नीचे वाली वैल्यू से बड़ी है, इसको फिर से भाग करो जब तक कि नीचे वाली वैल्यू यानी कि दो से छोटी ना बने। आप इसको फिर से भाग करेंगे मैम छत्तीस प्लस इसको लिख सकते हैं हम लोग दो एकम दो, और ये लिख सकते हैं ऐसे दो एकम दो और एक तीन बटे दो, है ना। छत्तीस और एक कितना हो गया आपका सैंतीस, और आधा लगा देंगे ऐसे ही, यानी कि मैम साढ़े सैंतीस परसेंट को ही हम लोग लिख सकते हैं, साढ़े सैंतीस परसेंट ही है हमारे पास में साढ़े बारह का तीन गुना, हमने हैंड्स प्रूव्ड कर दिया है ना, <laughs> हैंड्स प्रूव्ड कर दिया, इसका मतलब ये इसका कितना है तीन गुना, तो आप यहाँ पर भी इसका तीन गुना कर देंगे, आपके पास में कितना आएगा यहाँ से तीन बटे आठ, ठीक है। इसी तरीके से ये क्या है, ये मैम इसका चार गुना है, तो आप यहाँ पर भी इसका चार गुना कर देंगे, यानी कि आपके पास में कितना आएगा चार बटे आठ, है ना। यहाँ पर कितना आएगा चार गुना है, चार गुना तो नहीं है, कुछ और दे रखा है, है ना, ये आपको कोई और वैल्यू दे रखी है, इसका चार गुना इतना थोड़ी ना होगा, इसके चार गुने की वैल्यू इतनी तो नहीं बनेगी, आपको कुछ और ही दिया गया है, इसको देख लें एक बारी। सैंतीस, और इसको हम लोग अलग से बना सकते हैं, इसको हम लोग पचास प्लस में करके लिख सकते हैं, वो चीज़ मैं आपको अभी सिखाऊंगी। पचास परसेंट और साढ़े बारह को आप अलग से लिख सकते हैं, यानी कि पचास परसेंट तो सीधा एक बटे दो और साढ़े बारह आपका एक बटे आठ, एलसीएम आएगा यहाँ से चार और एक पाँच, आपका कितना आएगा पाँच बटे आठ, या फिर मैं सीधा बोल दूँ इसका पाँच दे रखा है, बारह पाँच साठ और पाँच बटे दो, है ना। आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, ये मैं आगे चल करके आपको सिखाऊंगी। यहाँ पर जो आपका मेथड चल रहा है मैं उसी से बता देती हूँ, है ना, क्यों चीज़ों को कंफ्यूज करना। आ, आपका क्या चल रहा था, इसका कितना है पाँच गुना है, कैसे मैम करके देखो, साढ़े बारह का पाँच गुना है, है ना, तो बारह पाँच साठ और ये जाएगा पाँच बटे दो, है ना, आपका साठ तो रहेगा एज it is, और पाँच बटे दो को मैं क्या लिख सकती हूँ मैम, पाँच बटे दो को लिख सकते हैं इस तरीके से, है ना, साठ और दो को जोड़ेंगे बासठ और एक बटे दो लिखेंगे आप एज it is, यानी कि बासठ सही एक बटे दो जो है वो साढ़े बारह का पाँच परसेंट है। तो बस आप यहाँ पर भी क्या करेंगे इसका पाँच परसेंट, आप यहाँ पर भी इसका क्या कर देंगे डायरेक्टली पाँच परसेंट, तो आपके पास में वैल्यू कितनी आएगी?
कितना बनेगा यहाँ से आपके पास में इसका पाँच गुना, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी बनेगी? पाँच बटे आठ। I hope आपको ये fractional values डायरेक्टली याद हुई होंगी कि एक बटे बीस के अलावा बाकी के निकालनी हो तो आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। इसी के साथ थोड़ा सा और आगे चलते हैं, आपका रहेगा सेकेंड पोर्शन जिसके अंदर है conversion of fraction into percent. ये आपको कुछ फ्रैक्शन दे रखे हैं, इनसे परसेंट में जाना हो तो क्या करेंगे, कुछ नहीं, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, है ना, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करेंगे। और वहाँ क्या क्या था हमने, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, यहाँ क्या क्या था हमने, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और अब क्या करेंगे हम लोग, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। बस इतना सा काम हमें यहाँ पर करना है। कैसे निकाले मैम, जैसे एक बटे आठ का निकालना है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दो, साढ़े बारह आपके पास में आएगा, ठीक है। ऐसे ही मान लो एक बटे तीन का निकालना है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करेंगे, ये बनेगा सौ बटे तीन, और इसी को लिख सकते हैं हम लोग तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत। इसी तरीके से आपका एक बटे चार सीधा लिख सकते हैं पच्चीस परसेंट, है ना। इसके अलावा आपका एक बटे पाँच सीधा लिख सकते हैं, कितना जाएगा बीस प्रतिशत। इसी तरीके से एक दो एग्जाम्पल्स और हैं आपके लिए, एक बटे सात को लिख सकते हैं मैम, इंटू हंड्रेड करेंगे चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत। ये सारी वैल्यूज आपको अपने हाथ से एक बार निकाल करके देखनी है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, यहाँ से आपको कुछ और वैल्यूज दी गई है, जैसे कि एक बटे सात का अभी अभी देखा है चौदह सही दो बटे सात, है ना। एक बटे सात को लिखेंगे चौदह सही दो बटे सात परसेंट, एक बटे सात को लिखेंगे हम लोग कितना, चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत। वही चीज़ है, बस इसका चार गुना दे रखा है तो आप यहाँ से भी इसका चार गुना कर देंगे, है ना। इसका एक बटे छः का हमें याद है मैम सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, है ना। तो इसका कितना दिया गया है मैम, चार गुना दिया गया है, तो आप यहाँ से भी इसका चार गुना कर देंगे। कैसे निकालेंगे, मैंने आपको लास्ट स्लाइड में बहुत अच्छे तरीके से सिखाया था। सोलह के चार से सोलह के चार से कितना चौंसठ और चार दूनी आठ बटे में कितना है तीन है। मैम इसको लिखेंगे चौंसठ प्लस का आ, तीन को लिखेंगे तीन दूनी छः और ऐसे है ना, तीन दूनी छः और दो आठ बटे तीन, चौंसठ और दो कितना आएगा छियासठ सही दो बटे तीन, है ना। यानी कि इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग मैम, इसका सीधा चार गुना करके छियासठ सही दो बटे तीन प्रतिशत लिख सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम लोग लास्ट स्लाइड में लास्ट जो आपका पेज था उस पर सीख चुके हैं एंड I hope आप बहुत अच्छे तरीके से सीख चुके हैं, ठीक है। सबसे पहले सीखा है परसेंट से फ्रैक्शन, अब सीखा है फ्रैक्शन से परसेंट कैसे जाना है, आपका भिन्न से आपका फ्रैक्शन में कैसे हमें कन्वर्ट करना है और उसी में एक एडवांस लेवल की चीज़ों को कैसे रिलेट करके हमें याद करना है, उनको रिलेट करके कैसे हमें याद करना है, ठीक है। इसी तरीके से एक से दो एग्जाम्पल्स आप लोगों के लिए है, जैसे इसको लिख सकते हैं ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत, इसका दो गुना है, आप इधर भी दो गुना करेंगे, ग्यारह दूनी बाईस सही दो बटे नौ प्रतिशत, है ना। इसी तरीके से इसका तीन गुना है, आप इसका तीन गुना करके लिखेंगे। आपके कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनका कि आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में करके बताएंगे, ठीक है। इसी के साथ आपका आता है बहुत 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 इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके कुछ स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं, है ना। जैसे कि 125 का निकालना है मैम, 125% को क्या बोलेंगे, तो आपको वहां ऐसे नहीं करना 125% हटेगा नीचे 100, पा-, पच्चीस पांचे पच्चीस चौके, इस तरीके से एग्जाम में नहीं बनाना है। आपको एक बहुत ज़बरदस्त मेथड मैं आपको सिखाने वाली हूँ। जैसे इसने बोला है 125, आप इसको उन वैल्यूज़ में स्प्लिट करेंगे जो वैल्यूज़ आपको डायरेक्टली याद हैं। जैसे 125 को मैं लिख सकती हूँ 100% प्लस में आपका 25%। 100% का मतलब है एक, 25% का मतलब है एक बटे चार। एलसीएम लेकर के जोड़ेंगे आपका आंसर कितना बनेगा, पाँच बटे चार। समझ आई चीज़ें? इसी तरीके से जैसे 150% है, मुझे आता है मैम 100% और प्लस में आपका 50% है ना। 100% को लिख सकते हैं एक, 50% को हमने डायरेक्टली याद किया है, आपका लिखेंगे एक बटे दो और दोनों को जोड़ेंगे तो एट the end हमारा आंसर कितना आएगा, तीन बटे दो। इसी तरीके से कुछ और एग्जाम्पल्स आप लोगों के लिए हैं, जैसे 116 सही दो बटे तीन परसेंट आ जाए तो क्या करेंगे। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आ गया होगा कि मैम इतना सब करेंगे, इससे अच्छा तो हम 150 बटे सौ करके काट के ही कर लेंगे। ठीक है, काट के कर लेना, और फिर जब ऐसी कोई वैल्यू फंसे ना, कोई बढ़िया सी वैल्यू जब फंस जाए फिर मुझे मत बोलना, ठीक है। आपका मेथड अगर मैं कंटिन्यू करूं तो 116 सही दो बटे तीन को लिख सकते हैं मैम सौ परसेंट प्लस में सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, है ना। और सौ परसेंट का मतलब हमें पता है एक, और इसका मतलब होता है एक बटे छः। इनको जोड़ेंगे तो आपका कितना आएगा, सेवन बाय सिक्स। इसी तरीके से और वैल्यूज हैं, जैसे इसको मैं लिख सकती हूँ आपका सौ परसेंट अलग से, और इसको मैं लिख दूंगी साढ़े बारह परसेंट अलग से, कोई दिक्कत नहीं है। सौ परसेंट का मतलब एक और साढ़े बारह का मतलब एक बटे आठ। आपको मैंने याद भी कराई है, मैंने आपको टेबल में भी दिखाई है, और मैं जब से क्लास में आई हूँ तब से रिपीट भी किए जा रही हूँ। तो यहाँ से जोड़ेंगे तो आपका कितना बनेगा, नौ बटे आठ। एक और एग्जाम्पल है आपका तीन सौ सैंतीस सही एक बटे दो, है ना। तीन सौ प्लस में सैंतीस सही एक बटे दो को क्या लिखेंगे मैम, देखो तीन सौ परसेंट का मतलब तो तीन है, है ना। सौ परसेंट का मतलब एक, दो सौ का दो, तीन सौ का तीन, चार सौ का चार, पाँच सौ का पाँच, इस तरीके से आपके पास में है। और साढ़े सैंतीस परसेंट को क्या लिख सकते हैं, सैंतीस सही एक बटे दो को मैं आपको बहुत अच्छे से करा चुकी हूँ, हाईलाइट करके मैंने बोला था एग्जामिनर का फेवरेट है। इसको लिख सकते हैं तीन बटे आठ, बस चिपका दो। इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, आपका तीन बटे आठ, है ना। इसको लिख सकते हैं तीन प्लस में तीन बटे आठ में यहाँ कर दूँ, आपका आएगा तीन।
तीन सौ का कितना रहेगा आपका तीन, है ना, और ये कितना था तीन बटे आठ, ये जाएगा आठ तीन चौबीस और तीन सत्ताईस बटे आठ। आपका सिंपल सा आंसर है कि तीन सौ सैंतीस सही एक बटे तीन, एक बटे दो परसेंट को आप सत्ताईस बटे आठ लिखेंगे। और अगर ये मेथड नहीं सीखा तो पता है कैसे करोगे, आप इन दोनों की गुना करोगे, उसमें एक को जोड़ोगे, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करोगे और खेलते ही रह जाओगे फिर पेपर के अंदर, ठीक है। तो अपने जो भी मेथड्स हैं उनको थोड़े दिनों के लिए अवॉइड करके आपको ये सारे तरीके सीखने हैं। इसी सीरीज में आपके कुछ और एग्जाम्पल्स भी हैं, जैसे कि 516 सही दो बटे इसको लिख सकते हैं मैम 500 परसेंट अलग से, 16 सही दो बटे तीन प्रतिशत, पाँच सौ का मतलब पाँच, इसका मतलब है एक बटे छः, छः पाँच तीस और एक इकतीस बटे छः, है ना। इसको लिख सकते हैं मैम 400 अलग से प्लस का 14, 400 परसेंट अलग से प्लस का 14 सही दो बटे सात परसेंट आपका अलग से आएगा। 400 का मतलब चार और इसका मतलब हो गया एक बटे सात, सात चौक अट्ठाईस और एक कितना आएगा उनतीस बटे सात। एक एग्जाम्पल आप लोगों के लिए है, इसका आंसर मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में करेंगे, आपका जो ये वाला एग्जाम्पल है इसका आंसर क्या बनेगा। और इसी के साथ आपका रहेगा एक और एग्जाम्पल नाइन्थ वाला। ये दो आपके एग्जाम्पल है माइनस वाले, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आप चीज़ों को जोड़ करके ही बनाएं, आप जोड़ के भी बना सकते हैं, जैसे कि अस्सी परसेंट को आप लिख सकते हैं पचास परसेंट प्लस में तीस परसेंट, ऐसे भी बना सकते हैं। ये तरीके मैं आपको सिखा चुकी हूँ, मैं आपको माइनस वाला सिखा देती हूँ, है ना। आप इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना कि 100 माइनस में 100 परसेंट माइनस में हाँ कितना है 80 है ना, 100 माइनस में आपका 20 परसेंट है ना, 100 माइनस में आपका 20 परसेंट, हंड्रेड को लिखेंगे मैम वन और 20 परसेंट को लिखेंगे एक बटे पाँच, पाँच में से एक जाएगा आपका चार बटे पाँच आएगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर यही वैल्यू फ्रैक्शन में है तो इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, हंड्रेड परसेंट माइनस में आपका कितना है अट्ठासी, यानी कि ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत। हंड्रेड परसेंट का मतलब एक, इसका मतलब एक बटे नौ, आपका यहाँ से आंसर कितना आएगा एट बाई नाइन। इसी तरीके से आपको सारे के सारे फ्रैक्शंस को फोड़ना है, तोड़ना है, मरोड़ना है। आई होप आपको सारे के सारे फ्रैक्शंस बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे। आपको ऐसे ही कुछ फ्रैक्शंस की खुद से प्रैक्टिस करनी है और उस टेबल को याद करना है, ठीक है। चलिए फिर thank you so much, take care, bye bye.